पर आगे बढ़ेंगे उससे पहले एक बहुत बड़ी खबर आ रही है ये खबर नेपाल की राजधानी काठमांडू से आ रही है नेपाल की राजधानी काठमांडू में प्लेन क्रैश हुआ है टेक आफ करते वक्त ये प्लेन क्रैश हुआ है विमान हादसे में अब तक पां फिलाल मौके पर राहत और बचाव कारे जारी है तो इस वक्त की सबसे बड़ी खबर नेपाल की रालधानी काठमांडू से जहां पर प्लेन क्रैश हुआ है कुछ तस्वीरे मौके की मिल रही है आपको बता दें कि जब ये प्लेन क्रैश हुआ बड़ी खबर ये है कि अब तक पांच लोगों की मौत होने की जानकारी मिल रही है जिसकी लगबग पुछ्टी हो गई है पांच लोगों की मौत इस प्लेन क्रैश में घायल है कुछ लोग जिने नजदी के अस्पताल पहुँचाए गया है और ये विमान क्रैश नेपाल की राजधानी काच मांडू में हुआ है पाइलेट है कैप्टन M.R. शाक्य जो घायल हुए है उन्हें अस्पताल पहुँचाए गया है साथी क्रू मेंबर्स और कुछ पैसेंजर्स जो इस विमान में सवार थे घायल है उन्हें अस्पताल पहुँचाए गया है आपको बता दें कि खबर ये मिली है कि इस प्लेन ने ट्रिबुवन एरपोर्ट से ओडान भरी थी और इस उडान भरने के साथ ही कुछ ही देर में ये फिसल गया रन्वे में और क्रैश हो गया तो सुबग 11 बजे की एक घटना बताई जारी जब प्लेन क्रैश हुआ है प्लेन एक प्राइवेट कंपनी का बताई जा रहा है सौर्या एरलाइन्स इस प्लेन की कंपनी का नाम है और अभी फिलहाल रेस्क्यू ऑपरेशन चल रहे हैं जैसा कि आप तस्वीरों में देख रहे हैं कुछ लोग बताई जा रहे हैं इस मलबे में हो सकते हैं जिने निकालने के रियास चल रहे हैं तो विमान हद से अब तक 5 लोगों की मौत होने की बात सामने आ रही है इससे पहले भी जन्वरी के महिने में एक प्लेन क्रैश नेपाल में हुआ था और अब एक बार फिर से प्लेन क्रैश की खबर सामने आ रही है नेपाल की राजधानी काचमांडू में टेक ओफ करने के दौरान एक विमान दुरघटना गरस्त हुआ है और इस विमान में बताया जा रहा है कि 19 लोग सवार थे और अब तक 5 लोगों की उनमें से मौत हो गई है कई लोग घायल हुए हैं जिने अस्पताल पहुंचाया गया है बचावगल ने पांचों यात्रियों के शव फिलहाल बरामत कर लिये हैं जबकि कैप्टर ने जो इलाज के लिए अस्पताल जी ने भरती कराया गया है सौर्या एरलाइन्स का ये विमान बताया जा रहा है काटमन्डू के त्रिभुवन इंटरनाशनल एरपोर्ट से इसने उडान भरी ही थी कि अचानक से ये दुरघटना ग्रस्त हो गया फिलाल बताया जा रहा है ये विमान पोकरा जा रहा था काटमन्डू से इसमें 19 लोग सवार थे खरीब 11 बजे ये प्लेन क्रैश होने की बाद सामने आ रही है फिलाल पुलिस फाइल ब्रिगेड की टीम रेस्क्यू ऑपरेशन में जूटी हुई है ये मौके की स्थिति आपको दिखा रहे हैं किस तरह से वहाँ पर शासन प्रशासन के लोग तो पहुँचे हुए हैं स्थानिया लोग भी मदद कर रहे हैं मलबे के धेर से लोगों को बाहर निकालने की काटमंडू पोस्ट है वहां का लोकल मीडिया उसके मताबिक त्रिभोवन इंटरनाशनल एरपोर्ट पर शौर्या एरलाइन्स के विमान क्रैश हुआ है हवाई अड़े के सूत्र बताते हैं कि काटमंडू से ये ओडान भरी जा रही थी और विमान विमान रन्वे पर क्यों और कैसे फिसला किस वज़े से ये हाद्सा हुआ है ये सब तफ्तीश का विशे है परताल की जाएगी लेकिन फिलहाल मौके की स्थिति आपको दिखा रहे हैं और खबर ये है कि इस प्लेन क्रैश में अब तक पांच लोगों की मौत हो गई है तो नेपाल से इस वक्त की सबसे बड़ी खबर प्लेन क्रैश हुआ है पैसेंजर प्लेन है इसमें क्रू मेंबर भी थे कैप्टन जो पाइलेट थे इस विमान को चला रहे थे वो घायल हुए है और पांच लोगों की कैजूल्टी की बात सामने आ रही है कि बात सामने आ रहे हुआ है